नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में और बड़ी खबर की शुरुआत गुजरात से। हालांकि गुजरात चुनाव की तारीखों का अभी ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन गुजरात चुनाव से पहले हर पार्टी अपनी जीत का दावा बहुत बेहतर तरीके से कर रही है। जीत और हार किसकी होगी ये जनता पर निर्भर करता है, क्योंकि लोकतांत्रिक देश में जनता ये तय करती है अपने वोटों के जरिए कि हमें किस पार्टी को समर्थन देना है और किस पार्टी को नहीं देना। हालांकि गुजरात चुनाव से पहले का माहौल अगर देखें तो दो पार्टियों के बीच बड़ी टक्कर देखने को मिल रही है और वो दो पार्टियां हैं बीजेपी और आम आदमी पार्टी। अब ऐसे में सवाल ये है कि क्या गुजरात में इस बार झाड़ू चलेगा या सवाल ये भी है कि इस बार कमल खिलता नजर आएगा। हालांकि झाड़ू चलने की उम्मीद मुझे बहुत ज़्यादा दिखती नजर आ रही है और मुझे कुछ नारे भी इस वक्त याद आ रहे हैं जो नारे मैंने दिल्ली विधानसभा चुनाव के वक्त सुने थे। दिल्ली में जब विधानसभा चुनाव हुए थे तो कुछ नारे आम आदमी पार्टी की तरफ से थे, जिनमें एक नारा ये था, बहुत मशहूर था, लगे रहो केजरीवाल और अब की बार केजरीवाल सरकार। जी हाँ, और ऐसे ही नारे मैं देख रहा हूं कि गुजरात की आज गलियों में गूंज रहे हैं। गुजरात की आज गलियों में अगर आप जाएंगे, वहां के लोगों से आप बातचीत करेंगे तो एक ही बात हो रही है बदलाव की, एक ही बात हो रही है नई पार्टी की। 27 साल से गुजरात में बीजेपी मौजूदा समय में है, 27 साल से है, लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि चंद महीनों पहले एक पार्टी जाती है, उस पार्टी को गुजरात की जनता सराखों पर बिठा लेती है। दरअसल मुद्दे मुद्दे की बात होती है, काम काम की बात होती है। 27 साल बीजेपी ने गुजरात में जाति, समुदाय, धर्म के नाम पर काम किया, लेकिन एक पार्टी दिल्ली से निकलकर गुजरात का रास्ता तय करती है जिसके मुद्दे बहुत बेसिक रहते हैं, जनता से जुड़े रहते हैं और वो मुद्दे हैं फ्री बिजली के, फ्री पानी के, शिक्षा के, स्वास्थ्य के, रोजगार के और इसके साथ ही साथ महिलाओं को आगे बढ़ाने के। यही तमाम मुद्दे लेकर अरविंद केजरीवाल दिल्ली पहुंचते हैं और दिल्ली का जो मॉडल आज पूरे देश में लोगों ने देखा है, शिक्षा के लिहाज से देखें, स्वास्थ्य के लिहाज से देखें, रोजगार के लिहाज से देखें, तो ये चीज़ें लोगों को बहुत पसंद आई हैं। हालांकि गुजरात चुनाव से पहले बीजेपी ने आम आदमी पार्टी को बदनाम करने के लिए क्या कुछ नहीं किया, तमाम कोशिशें की जिससे एक बार दाग तो लग जाए, लेकिन हो नहीं पाया क्योंकि सरकारी एजेंसियां गई तो खाली हाथ थी और आए भी खाली हाथ हैं, क्योंकि उन्हें मनीष सिसोदिया के यहाँ कुछ मिला नहीं।
अमानतुल्लाह खान जैसे नेताओं के यहाँ कुछ मिला नहीं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर तक को नहीं छोड़ते, वहाँ भी छापा मारते हैं, लेकिन वहाँ कुछ मिला नहीं। ये जो बात निकलती है ये गुजरात पहुंचती है, इससे आम आदमी पार्टी की आधी जीत गुजरात में वैसे ही हो गई। तो यही देखा जा रहा है कि क्या गुजरात में बहुत बेहतर तरीके से आम आदमी पार्टी निकलेगी। लेकिन एक चेहरा और है, उसका मैं जिक्र करूंगा, वो है kanhiya kumar का। कांग्रेस पार्टी की तैयारी कैसी है? कांग्रेस पार्टी अभी हालांकि कुछ दिख नहीं रहा है, कोई शोर शराबा नहीं है, कोई रैली नहीं है, प्रचार प्रसार नहीं है, घोषणा पत्र नहीं है, लेकिन एक बात जो है वो ये निकल कर सामने आ रही है, क्या गुजरात में कांग्रेस पार्टी अपने कई बड़े दिग्गज चेहरों पर दांव खेल सकती है और एक kanhiya kumar भी होंगे? और अगर वो उनकी एंट्री होती है गुजरात में तो क्या वाकई बहुत बड़ा बदलाव गुजरात में होता नजर आएगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।